बहुत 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 धन्यवाद अध्यक्ष महोदे मैं आपके माधियम से बजट के बारे में एक दो बाते करूँगा मैं ज्यादा टाइम ली लूँगा क्योंकि अल्रेडी बहुत लेट हो चुका है और जीरो आवर भी बाकिया है मानिय बितमंत्री साथ बैटिये हैं एक बात तो साथ हजार करोड रखा गया है 100 स्मार्ट सिटी बनाने के लिए तो 70 क्रोड में एक city बनाने की बाद कर रहे हैं जबके 200 क्रोड में तो एक shopping mall बनता है पता नहीं अब ये कौन सी planning है कि कैसे ये उसमें 7000 क्रोड में 100 smart city बनेंगे smart गाओं के बारे में क्यों नहीं कहा गया मौनसून के बारे में कुछ नहीं बोला गया मौनसून अल्रेडी भी का रहा है और उसके बारे में सूखा प्रभावत लाके के बारे में कुछ नहीं रखा गया मैं तो एक छोटी सी कविता बोलके बैठ जाओंगा उसमें सब कुछ ह उसमें मैंने बजट और जनरल बातें एड़ कियें और वो ध्यान से सुलने अगर बीजेपी वाले तो मुझे खुशी होगी और वो है कि पहले किराया बढ़ाया रेल का फिर नंबर आया तेल का खुद ही दस साल करते रहे नुक्ता चीनी आते ही दो रपी ए किलो महंगी कर दी चीनी हर कोई सपने दिखा कर आम आदमी को ठग रहा है अध्यक्ष मोद्या आम लोगों को अब डर चीन से नहीं चीनी से लग रहा है दुनिया मून पर सरकार हनी मून पर पूछ रहे पूरे देश के चाये वाले हैं महंगाई की वज़ा से खाली चाये के प्याले हैं लोगों को तो बस दो वक्त की रोटी के लाले हैं सरकार जी बता दीजिए अच्छे दिन का बाने वाले हैं शायद पता नहीं है कि इराक है किसे इलाके में भारतिय इराक में फसे हैं विदेश मंतरी शुश्मा जी गई थी ढाके में बंगला देश को ये विदेश मंतरालय का बफ़त क्या दस दिर बाद नहीं जा सकता था क्या कंधार की तरज पर विदेश मंतरी का जहाज बगदार नहीं जा सकता था, तो मैं तो यह कहूंगा, कि हमारे देश के लोग बहुत हिम्मत वाले हैं, जिन्हों ने इस महंगाई के दोर में भी बच्चे पाले हैं, लूटने वाले ज्यादा बस गिंती के रखवाले हैं, प्लीज सरकार जी बता दीजी, अच्छे दिन काब आने वाल मेरा शिक्वा किसी गायजा भैस से नहीं, और मैं बिजली से चलती हूँ, गोबर गैस से नहीं, तो मोधी साब के परधान मंतरी मानने हैं, परधान मंतरी के भाशन लोगों को खूब जचे हैं, अध्याक्ष मोधिया, एक ही राहत की बात है, कि विदेशों से काला धन आने वाले हैं, थैंकि.